So hello guys and finally Nothing उनके most awaited and most hyped smartphone को इलेवेंथ रिलीज करने जा रहा है। उनका ये लास्ट टाइम होगा उनके स्मार्टफोन को हाइप देने का एंड मे बी मेरी भी ये लास्ट वीडियो होगी इस पर। सो, ये फाइनल वीडियो है तो मैं इसमें nothing phone 2 की जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो सारी कवर करूंगा। लाइक इसकी प्राइसिंग क्या होगी जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या इस फोन 2 में आईपी रेटिंग्स होगी, इसका बॉक्स कैसा होगा एंड बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या नई चीजें देखने मिलेंगी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं nothing phone 2 के आईपी रेटिंग्स की, क्योंकि हर वक्त कोई ना कोई इससे रिलेटेड कमेंट करता रहता है। एंड अकॉर्डिंग टू लीक्स हमें कहीं पर IP68 की रेटिंग्स नहीं बताई गई है तो शायद ना हो, बट मेरा गेस है कि इसमें शायद IP68 की रेटिंग हो भी सकती है, क्योंकि नथिंग इस बार उनके फोन 2 के ब्रांडिंग में ऑक्टोपस को यूज कर रहा है एंड ऑक्टोपस जो कि ऑब्वियसली पानी में पाए जाते हैं, सो ये एक हिंट भी हो सकती है। गौर करना, यहाँ पर मैंने सिर्फ एक गेस किया है एंड मेरा ओपिनियन रखा है, सो इसे ऑफिशियली कंसिडर मत करना। एंड एक पॉसिबल रीजन ये भी हो सकता है नथिंग ने पहले से ही प्रीमियम प्रीमियम लगा रखा है, सो प्रीमियम आईपी रेटिंग्स भी दे दे, वरना तो ये वही बात हो जाएगी जैसे फोन 1 पर फोन 2 का नाम लगा के थोड़े बहुत चेंजेस करके तुम्हें वही माल चिपका दिया। एंड फोन में ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, बस बॉडी में वही एलईडी लाइट्स को सेपरेट कर दिया है। एक काम अच्छा किया है प्रोसेसर को अपग्रेड करके, जो कि है स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1। बाकी वही स्क्रीन है, 120 हर्ट्ज ओलेड, बेजल्स थोड़े कम है एंड सेंटर पंच होल है। बैटरी में 200 mAh का अपग्रेड किया गया है 4500 mAh से 4700 mAh। इसमें 50-50 मेगापिक्सल के दो कैमरास है एंड प्राइमरी लेंस इसमें सोनी का IMX890 हो सकता है। एंड इसमें नथिंग OS 2.0 है, तो वही देखना इंपॉर्टेंट होगा कि इन लोगों ने कितना अपने सॉफ्टवेयर में इंप्रूवमेंट किया है, क्योंकि नथिंग में अभी जो सॉफ्टवेयर टीम है उनमें से काफी लोग वन प्लस में काम किया करते थे। बात करें nothing phone 2 के बॉक्स की तो वो कुछ ऐसा दिखाई देगा एंड ये भी ऑब्वियसली सिमिलर है फोन 1 के बॉक्स से, जो कि आप गुरुजी के वीडियो में देख सकते हो। एंड बॉक्स में आपको ज्यादा कुछ नहीं, एक फोन मिलेगा एंड नथिंग की एक न्यू ट्रांसपेरेंट केबल मिलेगी जिस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना कर रखी है। एंड यहाँ तक आप एक ही चीज के लिए रुके होगे जो कि है इसकी price. Nothing phone 2 की price क्या होगी सभी को यही जानना है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है एंड इसकी price ही इसको जस्टिफाई करेगी। So according to Nothing's record, Nothing वाले अपने आप को सीधा एप्पल से कम्पीट करते हैं एंड एप्पल प्रोडक्ट्स तो पहले से ही ओवर प्राइस्ड होते हैं, वो बात अलग है उनके प्रोडक्ट्स में क्वालिटी भी होती है। सो नथिंग ने उनके फोन 1 को स्नैपड्रैगन 778G प्लस के साथ 35,000 पर लॉन्च किया था। सो ये बहुत पॉसिबल है nothing phone 2 भी ओवर प्राइस्ड होगा एंड इसकी price 40K से भी ऊपर चली जाएगी या शायद 45K से भी ऊपर चली जाए, जो कि एक बुरी बात है। बाकी let's see what happens and launch में क्या न्यू देखने मिलता है फ्रॉम नथिंग। एंड पॉसिबल है अब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे तभी तक नथिंग ने अपना फोन 2 रिलीज भी कर दिया होगा। सो दैट्स ऑल। आप अपने थॉट्स एंड क्वेश्चंस कमेंट में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then stay safe.